रेलवे का बड़ा ऑर्डर मिलने के बाद इस कंपनी के शेयर बने रॉकेट, निवेशकों में खरीदारी की मची होड़। T W L share price कमजोर, शेयर बाजार में भी titagarh wagons T W L के शेयर रॉकेट की तरह उड़ रहे हैं। गुरुवार यानी आज इंट्राडे ट्रेड में बी एस ई पर यह रेलवे स्टॉक चौदह फीसद की उछाल के साथ तीन सौ तैंतालीस दशमलव सात शून्य रुपये के नए उच्च स्तर को छू लिया। बी एस ई पर दोपहर तीन बजकर सात मिनट बजे रेलवे वैगन निर्माता का यह शेयर तीन सौ तैंतीस दशमलव नौ शून्य रुपये पर ट्रेड कर रहा था। काउंटर पर औसत ट्रेडिंग वॉल्यूम आज छह दशमलव तीन मिलियन इक्विटी शेयरों के साथ तीन गुना से अधिक हो गया। अस्सी स्लीपर क्लास वंदे भारत ट्रेनों की सप्लाई के लिए नौ हज़ार छह सौ करोड़ का ऑर्डर। पिछले हफ्ते titagarh wagons limited T W L ने घोषणा की थी कि Bharat heavy electricals limited भेल के साथ उसके कंसोर्टियम को अगले छह वर्षों में इंडियन रेलवे से अस्सी स्लीपर क्लास वंदे भारत ट्रेनों की सप्लाई के लिए नौ हज़ार छह सौ करोड़ रुपए का ऑर्डर मिला है। यही नहीं, पैंतीस साल के लिए सालाना मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट का ऑर्डर भी दिया गया है। यह आदेश टैक्स और शुल्कों छोड़कर एक सौ बीस करोड़ रुपए की लागत से प्रत्येक अस्सी ट्रेनों की आपूर्ति के लिए है। दो महीनों में स्टॉक में अट्ठावन फीसद का उछाल। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस के पहले नौ महीनों में कंपनी द्वारा वर्ष दर वर्ष रेवेन्यू में इकहत्तर फीसद की वृद्धि और दस फीसद के स्वस्थ परिचालन मार्जिन की रिपोर्ट के बाद पिछले दो महीनों में स्टॉक में अट्ठावन फीसद का उछाल आया है। कंपनी ने उम्मीद के मुताबिक मई दो हज़ार बाईस में फ्रेट वैगन सेगमेंट और पुणे मेट्रो में भारतीय रेलवे I R से एक बड़ा ऑर्डर निष्पादित किया। टी डब्ल्यू एल वैगनों का सबसे बड़ा निजी क्षेत्र निर्माता है और रेलवे कोचों ई एम यू मेमू में एक स्थापित खिलाड़ी है। कंसोर्टियम आई सी एफ चेन्नई में निर्माण इकाई और भारतीय रेलवे द्वारा सौंपे गए दो डिपो में उपलब्ध कराए गए विशेष स्थान को सुसज्जित, उन्नत, संचालित और बनाए रखेगा। कंपनी ने कहा कि समझौते के नियमों और शर्तों के अनुसार बीस साल की अवधि में रेल मंत्रालय को विभिन्न रोलिंग स्टॉक के एक दशमलव पाँच चार मिलियन जाली पहियों के निर्माण और आपूर्ति के लिए कॉन्ट्रैक्ट का आकार बारह हज़ार दो सौ छब्बीस करोड़ रुपए था।